हेलो एवरीवन, मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं Wonderfullgarden. तो दोस्तों, आज आपके लिए मैं बहुत ही प्यारी सी जानकारी लेकर के आई हूँ। I hope आज की वीडियो भी आपको ज़रूर पसंद आएगी। दोस्तों, ये है हमारा baby sun rose. अगर आपके पास भी baby sun rose plant है और आपकी प्रॉब्लम ये है कि आपका प्लांट फ्लावरिंग पर नहीं आता है, आपके प्लांट पे ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं हो रही है, या आपका जो प्लांट है वो बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं कर रहा है, ना ही आपका प्लांट बहुत ज़्यादा जैसे बुशी हो जाता है, ना आपका प्लांट इस तरीके से बुशी हो पा रहा है, तो आज की वीडियो में मैं ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि आप अपने प्लांट को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा बुशी बना सकते हैं, किस तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्लांट पे फ्लावरिंग ले सकते हैं। और दोस्तों, आप ये जो मेरा प्लांट देख पा रहे हैं, हालांकि मैं इसको नर्सरी से लेकर आई थी विंटर के समय में, तब तो ये एक ही प्लांट लगा मुझे और उस टाइम मुझे पता भी नहीं था कि इस पर किस तरीके की फ्लावरिंग आएगी। लेकिन अब जब धीरे-धीरे मेरे प्लांट पे फ्लावरिंग आई तो मुझे पता चला कि ये मेरे पास एक नहीं दो प्लांट आए थे, और दो प्लांट क्योंकि वो फ्लावरिंग के बाद ही पता चला। एक तो होती है इस पर पिंक कलर की फ्लावरिंग जो भी अभी आप देख पा रहे हैं, और एकदम रेड कलर की इस पर फ्लावरिंग होती है। तो एक ही प्लांट से मुझे दो प्लांट मिले, या तो कटिंग थोड़ी बहुत उसमें लग गई होगी, इस वजह से दो प्लांट बने मेरे। और आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरा प्लांट बहुत ज़्यादा लश ग्रीन है और बुशी हो रहा है। छोटी-छोटी कटिंग मैंने इनकी लगाई थी और आज कटिंग से मैंने बहुत ज़्यादा इनको ग्रो कर लिया है। अभी विंटर के समय में ही लेकर आई थी मैं नवंबर में, और अभी आप देख पा रहे हैं कि नवंबर के बाद से मैंने अपने प्लांट को कितना ज़्यादा घना बना लिया है। दोस्तों, इसकी कटिंग्स मैंने और जगह भी लगाई हुई हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। वीडियो में ये सारी चीज़ तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी ही, साथ में साथ मैं इनकी कटिंग भी आपके साथ लगाते हुए शेयर करती रहूँगी। दोस्तों, इनकी कटिंग लगाना बहुत ज़्यादा इजी है, कोई बच्चा भी इनकी कटिंग लगा सकता है। अगर ये प्लांट आपके कहीं आसपास में है तो आप इन्हें ए छोटी सी कटिंग से भी मतलब लगा सकते हैं। इतनी सी भी कटिंग इनकी बहुत आराम से लग जाती है, या ये एक लीफ से भी बहुत आराम से ग्रो हो जाते हैं। बहुत ही प्यारा प्लांट है। तो आइए दोस्तों, अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम इस प्लांट की कि ये प्लांट किस तरीके की कंडीशन पसंद करता है। अभी आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये जो हमारा प्लांट है, इनकी लीफ काफ़ी ज़्यादा फ्लैशी सी होती हैं। आप देखेंगे कि जब हम इनकी लीफ को इस तरीके से तोड़ते हैं और इनको फोल्ड करते हैं ऐसे, तो इनमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर निकलता है। ये आप देखिए कितना ज़्यादा इसमें पानी है। तो इस हिसाब से दोस्तों, इनको सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इनको पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। अगर आप इनकी कटिंग लगाते हैं और आपकी कटिंग बिल्कुल भी नहीं लग पाती है, ख़राब हो जाती है, तो वो आपकी कटिंग जब भी ख़राब होगी वो ओवर वाटरिंग की वजह से ही ख़राब होगी। इनको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती।
तो दोस्तों आप जितना हो सके इन्हें कम से कम पानी दीजिए। अब बात करते हैं दोस्तों कि हमारे प्लांट्स पे ग्रोथ तो बहुत अच्छी करता है। अगर आप लोगों के, कुछ लोगों के प्लांट्स बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं लेकिन फ्लावरिंग पर नहीं आते, तो दोस्तों इसका पहला रीज़न ये होता है कि हमारे प्लांट ग्रोथ तो बहुत अच्छी करते हैं लेकिन फ्लावरिंग पर वो इसलिए नहीं आते क्योंकि हम अपने प्लांट को बहुत अच्छी सी सनलाइट प्रोवाइड नहीं करते। देखिए दोस्तों, कोई भी प्लांट है, जैसे उन्हें पानी बहुत ज़रूरी होता है, उसी हिसाब से उनके लिए सनलाइट भी बहुत ज़रूरी होती है। आप एक चीज़ देखिए, जैसे फूल और धूप, अगर फूल किसी प्लांट पे आएगा तो उसको धूप की बहुत ज़रूरत होती है। अगर आपके प्लांट पे धूप नहीं पड़ रही है तो आपके प्लांट पे फ्लावरिंग नहीं आएगी। लेकिन ये एक शेडी एरिया वाला प्लांट है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दोस्तों ये प्लांट बिल्कुल भी धूप पसंद नहीं करता है। अगर आप इसे चार या पाँच घंटे की धूप में रखते हैं, मतलब चार एक पाँच घंटे की धूप इसको मिलना बहुत ज़रूरी है। अगर इस तरीके की धूप में आप रखते हैं तो आपका प्लांट पे फ्लावरिंग होगी। और आप जो ये मेरे प्लांट देख पा रहे हैं, अभी इन पे देखिए धीरे धीरे बड्स बनना शुरू हो रहा है। ये देखिए, आपको हर एक नोट पे दिखेगा कि मेरे जो प्लांट है वो बहुत ज़्यादा बड्स बना रहे हैं। इसका यही रीज़न है कि दोस्तों मेरे प्लांट को छः सात घंटे की अभी धूप मिलती है, लेकिन जैसे जैसे आगे मई जून की गर्मी आएगी तब मैं ग्रीन नेट के नीचे अपने प्लांट्स को रख दूँगी। क्योंकि दोस्तों ग्रीन नेट अगर हम अपने प्लांट के नीचे लगाते हैं या प्लांट्स को ग्रीन नेट के नीचे रखते हैं तो हमारे प्लांट्स को प्रॉपर धूप भी मिलती रहती है, मतलब ब्राइट ब्राइट सनलाइट भी मिलती रहती है और हमारा प्लांट फ्लावरिंग भी करता रहता है और उनकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी रहती है। अब बात करते हैं दोस्तों अपने दूसरे पॉइंट की तरफ कि हमारा प्लांट बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं कर रहा है, बहुत ज़्यादा हमारा प्लांट बुशी नहीं हो रहा है, उसका क्या रीज़न है। ये देखिए दोस्तों, जब तक आप अपने प्लांट की कटिंग टूनिंग पूनिंग नहीं करेंगे तो आपका जो प्लांट है वो बिल्कुल भी बुशी नहीं होएगा। जैसे कि आप अब ये ब्रांचेस देखिए, ये एकदम नीचे की साइड इतनी ज़्यादा हैवी हो चुकी है, आप ये प्लांट मेरा देख पा रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ से इसको कट किया था, यहाँ से मैंने इसकी कटिंग ली थी, उसके बाद यहाँ से एक ब्रांचेस निकली और मैंने यहाँ से कट किया तो इनके साथ में से देखिए थोड़ी थोड़ी ग्रोथ होना शुरू हुई है, मतलब न्यू ब्रांचेस निकली हैं। तो दोस्तों जब तक आप अपने प्लांट की कटिंग नहीं करेंगे तब तक आपका प्लांट बुशी नहीं होगा बिल्कुल भी। जैसे कि आप मेरा यही प्लांट देख लीजिए, कट पिंचिंग करते रहिए अपने प्लांट की। जैसे अब आप मेरा ये प्लांट देख पा रहे हैं, ऊपर की सिर्फ टू लीफ आपको हटानी है। जैसे ही आप टू लीफ हटाएंगे तो इन दो लीफों के हर एक नोड से इसमें से ग्रोथ होना शुरू होगी और इसी तरीके से हमारा जो प्लांट है वो बहुत ज़्यादा बुशी बनता है। अभी आपको देखिए मेरा प्लांट बहुत ज़्यादा हेल्दी लग रहा होगा, लेकिन दोस्तों इस पर मिलीबग्स का अटैक भी हो जाता है। मैं अभी वीडियो बनाते हुए मेरा भी ध्यान गया, ये देखिए हल्का सा मुझे इस पर मिलीबग्स का अटैक लग रहा है। आप ये देखिए, आपको वाइट कलर का मिलीबग इसमें लीफ के अंदर दिख रहा होगा ना। तो मिलीबग्स के अटैक के लिए दोस्तों अगर आपके प्लांट पे बहुत ज़्यादा मिलीबग्स का अटैक हो चुका है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं।
बहुत जल्दी इनसे मिली बग्स का अटैक हट जाएगा और आपका प्लांट दोबारा से हेल्दी हो जाएगा। अगर आप मिली बग्स के अटैक को, मतलब जब आपके प्लांट में मिली बग्स का अटैक होता है और आप ध्यान नहीं देते हैं तो धीरे धीरे वो हमारे प्लांट की कंडीशन को ख़राब कर देता है। हमारे प्लांट में बिल्कुल भी एनर्जी नहीं रहती है, हमारा प्लांट धीरे धीरे ख़राब होने लग जाता है। इसीलिए अपने प्लांट को हमेशा अपनी निगाह में रखिए। अगर आप कंटिन्यू अपने प्लांटों को निगाह में रखेंगे तो आपको भी पता चलता रहेगा कि कौन से प्लांट को किस चीज़ की ज़रूरत है। अगर बात करें दोस्तों इस प्लांट की कटिंग की, तो कटिंग लगाना इनका बहुत ज़्यादा इजी टू ग्रो है। अब ये देखिए मेरे पास एक छोटा सा खाली पॉट रखा हुआ है। हालांकि एक छोटी सी टर्टल वाइन की इसमें गिर गई होगी, वो मैंने नहीं लगाई। टर्टल वाइन तो अपना आप ही देखिए जहाँ भी कहीं गिरती है वो अपना आप ही हो जाता है, तो इसीलिए मैं इसमें ही आपको एक छोटी सी कटिंग लगा करके दिखाऊंगी। हालांकि इसके ऊपर मेरी प्रॉपर एक वीडियो भी है, चाहे तो आप चैनल को विजिट कर सकते हैं। और सोइल की बात करें तो दोस्तों इनके लिए बिल्कुल वेल ड्रेन हमें सोइल रखनी चाहिए, क्योंकि जो इन प्लांट्स को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, इसीलिए आप इनको कम ही पानी दें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। अब लेते हैं दोस्तों हम एक अच्छी सी कटिंग, जिससे कि हमारा प्लांट बहुत जल्दी से बुशी हो जाए। ये ब्रांचेस बहुत ज़्यादा लंबी जा रही है, आप देखिए, तो मैं इसी को ही यहाँ से कट करूँगी। ये देखिए दोस्तों मैं एक ब्रांचेस निकाली है और उसकी जितने भी एक्स्ट्रा लीफ हैं वो मैं सब निकाल दूँगी। तो लीफ निकालने के बाद मैं आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों मैंने इसकी प्रॉपर लीफ निकाल दी है। ये देखिए सारी लीफ निकालने का दोस्तों आ, इसका मतलब ये होता है कि अगर आप एक्स्ट्रा लीफ निकाल देंगे तो आपकी जो कटिंग है वो बहुत जल्दी लगती है, उसमें रूट्स बहुत जल्दी बनती है। अगर आप एक्स्ट्रा लीफ नहीं निकालते हैं तो आपका प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान अपनी लीफ को खाना देने में या खाना बनाने में लगा रहेगा और आपका जो कटिंग है वो बिल्कुल भी जल्दी से ग्रो नहीं होगी। इसीलिए आप अपने प्लांट की एक्स्ट्रा लीफ को निकाल दें, चाहे आप किसी भी प्लांट की कटिंग लगा रहे हो, एक्स्ट्रा लीफ आप सारी ही निकाल दें। ये देखिए दोस्तों कुछ नहीं किया, सिंपली कटिंग किया और मैंने सोइल में लगा दिया और आप देख पा रहे हैं हल्की सी नमी है, तो मैं इसमें पानी भी नहीं दूंगी, ना इस प्लांट को इतनी पानी की ज़रूरत है। और ये कटिंग सात आठ दिन में बहुत आराम से लग जाएगी। दोस्तों इसमें पानी मैं जब दूंगी जब बिल्कुल ड्राई मुझे सोइल नज़र आएगी, बाकी तो इसमें पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात दोस्तों सोइल बिल्कुल वेल ड्रेन रखें। अगर आप इसमें सैंड की मात्रा ज़्यादा रखते हैं तभी आपका प्लांट बहुत अच्छे से लग जाएगा, मतलब कटिंग। दोस्तों मेरा जो प्लांट है आपको इतना ज़्यादा लश ग्रीन और इतनी ज़्यादा ग्रोथ मेरे प्लांट की आपको कैसे लगी, तो इसके लिए दोस्तों मैं क्या फर्टिलाइज़र देती हूँ इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। देखिए दोस्तों ये मैं फर्टिलाइज़र बना के रखती हूँ, ये काउडन है और काउडन के कुछ टुकड़े बाल्टी में भिगो करके मैं रखती हूँ। जब भी मुझे अपने किसी भी प्लांट को पानी देना होता है तो मैं थोड़ा सा ही लेकर उसमें साफ़ वाटर मिला के अपने प्लांट को देती हूँ। ये देखिए दोस्तों मैं इसमें एक्स्ट्रा पानी मिला करके अब मेरे जितने भी प्लांट्स हैं मैं वो सबको ही दे दूँगी। दूसरी बात दोस्तों हमने जितनी भी कटिंग लगाई है मैं उनको ये पानी नहीं दूँगी बिल्कुल भी।
बाकी और सभी प्लांट्स को मैं ये खाद वाला पानी दूँगी, जिससे कि मेरा प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा और बहुत ज़्यादा बुशी होकर के आएगा। आई होप दोस्तों आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।